जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब? ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। आपको बता दूं कि साल का दूसरा सूर्य ग्रहण अश्विन मास के कृष्ण पक्ष की अमावस्या को दिन बुधवार को लगने जा रहा है। ये एक कंकड़ाकृति सूर्य ग्रहण है। इसमें सूर्य कंगन के आकार का नजर आएगा। दोस्तों, ये सूर्य ग्रहण बहुत ज़्यादा लंबा ग्रहण है, इसीलिए इसका प्रभाव हर मानव जाति, प्रकृति, बल्कि हर राशि पर देखने को मिलेगा। और बात करें इस सूर्य ग्रहण के समय की, तो दोस्तों भारतीय समय के अनुसार इस सूर्य ग्रहण की शुरुआत 2 अक्टूबर की रात नौ बजकर तेरह मिनट पर हो जाएगी और सूर्य ग्रहण की समाप्ति देर रात तीन बजकर सत्रह मिनट पर होगी। चलिए अब जान लेते हैं कि ये सूर्य ग्रहण कहाँ-कहाँ दिखाई देगा। तो दोस्तों, ये सूर्य ग्रहण पोलिनेशिया, हवाई, मैक्सिको, दक्षिण America, Antarctica, Georgia, Chile, Peru, Argentina, Uruguay, Fiji और ब्राज़ील में दिखाई देगा। आपको बता दूं कि 2 अक्टूबर को लगने वाला सूर्य ग्रहण भारत में दिखाई नहीं देगा। ये भारत के किसी भी स्थान से देखा नहीं जा सकेगा। और अब हम बात करते हैं इस सूर्य ग्रहण के सूतक काल के बारे में। तो दोस्तों, क्योंकि ये सूर्य ग्रहण भारत में दिखाई नहीं देगा, क्योंकि जब ये सूर्य ग्रहण घटित होगा उस समय भारत में रात होगी, जिस वजह से ये सूर्य ग्रहण भारत के किसी भी शहर से दृश्य नहीं होगा। क्योंकि ये ग्रहण भारत में दिखाई नहीं देगा, इसीलिए इस सूर्य ग्रहण का सूतक काल भी भारत में माना नहीं जाएगा। लेकिन जिन देशों में ये सूर्य ग्रहण दिखाई दे रहा है, वहाँ पर इस सूर्य ग्रहण का सूतक काल ग्रहण शुरू होने के 12 घंटे पहले ही शुरू हो जाएगा, जो कि ग्रहण के साथ ही समाप्त होगा। क्योंकि ये ग्रहण भारत में दिखाई नहीं दे रहा है, इसीलिए भारत में ग्रहण व सूतक के नियमों का पालन नहीं किया जाएगा। लेकिन जहां पर ये ग्रहण दिखाई देगा, वहां पर ग्रहण व सूतक के नियमों का पालन होगा। खासकर गर्भवती महिलाओं को ग्रहण के समय खास सावधानी रखनी होगी। हालांकि ये सूर्य ग्रहण भारत में दिखाई नहीं देगा, लेकिन जब भी ग्रहण जैसी घटना होती है तो उसका प्रभाव हर राशि, हर जीव जंतु और हर मानव जाति पर पड़ता है। ज्योतिष के अनुसार सूर्य ग्रहण को अशुभ घटना माना जाता है, क्योंकि सूर्य ग्रहण के दौरान सूर्य देवता पीड़ित अवस्था में होते हैं और अशुभ फल देने लगते हैं। दोस्तों, शास्त्रों के अनुसार ग्रहण के दौरान कुछ कार्यों को करने की मनाही होती है, जिन्हें ग्रहण के दौरान कभी नहीं करना चाहिए। जैसे ग्रहण के समय भगवान की मूर्ति का स्पर्श वर्जित हो जाता है। जहाँ पर ग्रहण दिखाई देता है वहाँ पर सूर्य ग्रहण के समय मंदिर में पर्दा डाल देना चाहिए और इस दौरान मूर्तियों का छूना भी वर्जित हो जाता है।
इसके अलावा ग्रहण के दौरान भोजन नहीं करना चाहिए, किंतु गर्भवती महिला, बच्चे, बूढ़े, रोगी अगर ज़रूरत महसूस हो या दवा पानी आदि लेने की आवश्यकता हो तो वह ले सकते हैं। बस आप ग्रहण शुरू होने से पहले अपने खाने और पीने की चीज़ों में तुलसी का पत्ता अवश्य डाल लें। दोस्तों, ग्रहण के समय झूठ, कपट व बुरे विचारों से परहेज करना चाहिए। आप सूर्य ग्रहण के समय मांस मदिरा का सेवन ना करें। सूर्य ग्रहण के दौरान काम वासना से भी दूर रहना चाहिए। आप सूर्य ग्रहण के समय मनोरंजन ना करें। दोस्तों, ग्रहण के दौरान कुछ भी सिलना, बुनना, सिर में तेल लगाना, बाल व नाखून काटना, कपड़े या बर्तन धोना, ब्रश करना आदि जैसे कार्यों को भी वर्जित बताया गया है। और ग्रहण के दौरान भूल कर भी यात्रा नहीं करनी चाहिए। इस समय पत्ते, तिनके, फूल, लकड़ी आदि भी नहीं तोड़नी चाहिए। और सूर्य ग्रहण के समय कोई भी शुभ या नया कार्य नहीं करना चाहिए। ग्रहण के समय ज़्यादा से ज़्यादा गुरु मंत्र, इष्ट मंत्र और भगवान का ध्यान या स्मरण करना चाहिए या किसी धार्मिक पुस्तक का पाठ करना चाहिए। आप सूर्य ग्रहण समाप्त होने के बाद स्नान करके स्वच्छ वस्त्र धारण करके किसी ज़रूरतमंद व ब्राह्मण को दान अवश्य करें। इससे आपको अच्छे परिणाम मिलेंगे। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी ज़रूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल है तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें। और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।